नमस्कार, सोशल संवाद में आप सभी का स्वागत है। मैं आकाश पोद्दार। जैसा कि आपको पता है, लोकसभा चुनाव में jbkss ने अपने 8 उम्मीदवार उतारे थे, वो सभी उम्मीदवार हार गए। लेकिन इसी बीच हम चर्चा करने बैठे हैं और हमारे साथ हमारे सहयोगी शशि भूषण जी मौजूद है। सर, लोकसभा चुनाव का कल रिजल्ट आया और सभी 8 सीटों में jbkss को करारी हार मिली है। सर, क्या इसका कारण है?
देखिए, लोकसभा चुनाव खत्म हो गया है, लेकिन समीक्षा के दौर अब जारी है कि किस पार्टी के लिए, खासकर इसलिए कि झारखण्ड में विधानसभा चुनाव होने हैं, तो चुनाव के मद्देनज़र अब ये समीक्षा हो रहा है कि ये लोकसभा चुनाव किस पार्टी के लिए फ़ायदेमंद रहा, किसके लिए नुकसान रहा और किसके लिए जो है ये जो है वोट कटवा साबित हुआ। तो jairammahto को लेकर आपको पता है कि पिछले 3 साल से वो राजनीतिक आंदोलन कर रहे हैं, नई पार्टी उन्होंने बनाया है, हालांकि उनकी पार्टी को अभी रजिस्ट्रेशन भी कंप्लीट नहीं हुआ, वो लोग निर्दलीय चुनाव लड़े हैं, जिसमें jairammahto खुद गिरिडीह से लड़े, उनके एक बड़े चेहरा हजारीबाग से संजय मेहता, देवेंद्रनाथ महतो रांची से, धनबाद से, इस तरह के, और आपके कोडरमा से मनोज यादव, ये सारे jbkss के समर्थित उम्मीदवार थे, हालांकि निर्दलीय उन्होंने प्रत्याशी के रूप में उतरे थे। अब सवाल ये उठ रहा है कि लोग कह रहे थे कि भाई jairammahto को लोकसभा चुनाव नहीं लड़ना चाहिए, इसलिए उनका पहला चुनाव है, उन्हें विधानसभा चुनाव लड़ना चाहिए, जल्दीबाजी है, तरह तरह की बातें हुई, माहौल एक बना उनके पक्ष में, क्या कुछ हुआ आपने देखा। लेकिन अब ये हो रहा है कि जब सभी सीटें हार गए तो अब लोग कह रहे हैं कि भाई वो, अब आप देख रहे हैं गिरिडीह के अंदर ये बात चल रही है, कई लोग आप सोशल मीडिया पर कि देखिए अगर वो नहीं चुनाव लड़ते, 3-3.5 लाख के आसपास उन्हें अच्छे खासे वोट आए हैं, कि भाई अगर वो नहीं लड़ते तो जो है आज जयराम वहाँ पर फिर मथुरा महतो जीत जाते, ये सारी बातें हो रही थी। अगर मथुरा महतो होते तो फिर आंसू की तरफ से कहा जाता ये बात तो, लेकिन वो उन्होंने अपनी पार्टी और अपना भविष्य की राजनीति को देखकर उन्होंने तय किया है कि देखिए अब जगह बनाना है तो कहीं ना कहीं से शुरुआत करनी होगी। और आप हम पूरी तरीके से नहीं कह सकते हैं कि jairammahto के लिए चुनाव एक तरीके से वो कह सकते हैं कि ये चुनाव हमारे लिए रिहर्सल था, फाइनल तो जाकर हम विधानसभा में करेंगे, ये सेमीफाइनल था। हम अपनी कमी बेशी को भी एक तरीके से आग गए कि हमारा कितना जनता में है, तो वो उनके लिए पाने के लिए कुछ नहीं था, खोने के लिए कुछ नहीं था, पाने के लिए बहुत कुछ था। और इस बात से पार्टी के अंदर वो संतुष्टि हो सकते हैं कि हर जहाँ जहाँ भी चुनाव लड़े हैं वो तीसरे पायदान पर रहे हैं, वो रांची में तीसरे पायदान पर रहे हैं, वो गिरिडीह में रहे हैं, वो हजारीबाग में रहे हैं, ठीक है, तो एक तरह से वो तीसरे पायदान पर हैं। और पहली राजनीतिक जो अच्छे से बन भी नहीं पाई है अभी पार्टी, और उस पार्टी का कोई संगठन अभी नहीं है, एक आंदोलन से हुआ है, सिर्फ जो है लोकप्रियता से युवा जुड़े हैं और वो तीसरे नंबर पर आती है। तो मेरे समझ से jbkss या jairammahto के लिए खोने के लिए बहुत कुछ नहीं था। हो सकता है कि अब वो अपनी कमियों को आकलन करके और जो विधानसभा में आपके 6 महीने में चुनाव है, हालांकि 3 महीना 4 महीना ये वक्त है, तो हो सकता है कि वो अच्छे से, मतलब हो सकता है कि वो पूरे पर नहीं, लेकिन जहाँ जहाँ उनकी मजबूत पक्ष है उन सीटों पर वो टारगेट करेंगे।
सर, एक सवाल रहेगा कि क्या jairammahto जो उनकी पार्टी है उन्हें विधानसभा से अपनी चुनाव की शुरुआत करनी चाहिए थी? क्या लोकसभा एक भूल?
देखिए, सवाल जैसा हमने कहा कि कई तरह से लोग अपने ये देखेंगे कि लोकसभा चुनाव लड़ना उनके लिए भूल था, लेकिन आप कैसे कह सकते हैं जब उनसे आप बात कहेंगे, जैसा हमने अभी कहा कि देखिए वो लोकसभा को मान के चल रहे थे कि हम हारने के लिए चुनाव, इसलिए कि पहला चुनाव जब लोग लड़ता है तो ये कहा जाता है कि वो हारने के लिए जब उसके पास कोई बड़ा संगठन नहीं है, बड़ा कोई ऐसा सपोर्ट नहीं है, तो आप उस तरीके से देखिए, उस पार्टी के नज़रिए से देखिए कि जो पहली बार चुनाव पार्टी लड़ती है और तीसरे पायदान पर आती है, खुद वो 3.5 लाख के आसपास में वोट लेकर आते हैं, अच्छे खासे वोट लेकर आते हैं। आप देख रहे हैं कि रांची में उन्हें अच्छे वोट आए हैं, 1.5 लाख के आसपास में हजारीबाग में 1,56,000 वोट आए हैं, आप कोडरमा में अच्छे वोट लेकर आए हैं, और भी जबकि वहाँ कई गिरिडीह के बाहर jairammahto ने कोई प्रचार नहीं किया, कोई किसी तरह का कोई सपोर्ट नहीं, कैंडिडेट ने सिर्फ अपने दम पर लड़ा, उनके पास कोई फाइनेंशियल सपोर्ट भी नहीं रहा था। तो जैसा हमने अभी भी कहा कि वो उनके लिए समीक्षा करके विधानसभा की तैयारी करने के लिए एक तरीके से लेकर सभी फाइनल उन्होंने लड़ लिया, अपनी ताकत देख लिया, अब जाकर वो विधानसभा तरीके से लड़ेंगे। और इसमें आप कहीं से भी ये नहीं कह सकते कि एक छोटा सा दल जिसका संगठन भी नहीं है और एक बड़ा शक्ति बनकर वो आने वाले 10 सीटों पर ही प्रभाव डाले, वो 5 सीटों पर ही प्रभाव डाले, लेकिन अपनी एंट्री तो उन्होंने दिखा दिया कि आप हमें हल्के में नहीं, आप सिर्फ हमें वोट कटवा साबित नहीं कर सकते थे कि वोट कटवा जो कैंडिडेट 3.5 लाख वोट लेकर नहीं आता है। आपने देखे बाकी जगह भी तो निर्दलीय खड़ा थे, कोई 10,000 कोई 5,000 भी नहीं ला पाया, और वहाँ पर कोई पार्टी जिस पार्टी के सही से रजिस्ट्रेशन भी नहीं हुआ वो अगर इतना वोट लेकर आ जाता है तो उसको आप नज़रअंदाज नहीं कर सकते। उनको खोने के लिए कुछ भी नहीं है, पाने के लिए बहुत कुछ है। लेकिन अब यह है कि केवल आप एक जाति, एक समुदाय, एक युवा या किसी भी वर्ग को एक को साध कर आप चुनाव नहीं जीत सकते। ये बात हर किसी को दिमाग से कि आपको अगर राजनीतिक पार्टी बनना है, आपको अगर चुनाव लड़ना है, तो आप एग्जाम्पल देख लीजिए ना, आप जमशेदपुर के एग्जाम्पल में आप देख सकते हैं कि जो किसी भी आज विद्युत वरण महतो जुड़े हैं तो आप ये नहीं कर सकते हैं कि सिर्फ एक जाति के वोट से और एक समाज के वोट से, बल्कि सबका उन्हें वोट मिला है, गांव से भी मिला है, शहर से मिला है, तब जाकर इतना बड़ा लीड हुआ। जेएमएम के साथ जो उनके वोटर है, आदिवासी वोटर है, तभी देखिए पिछले चुनाव में भी 4.5 लाख वोट मिला था, इस बार भी उनको 4.5 लाख के आसपास में वोट मिले हैं। तो ये जब तक सभी समाज और सब लोकसभा में खासकर अगर सबका जब तक योगदान नहीं मिलेगा आप चुनाव नहीं जीत सकते हैं। इसलिए जरूरी है क्योंकि अगर पार्टी के अगर चुनाव लड़ना है तो आपको हर तरह के लोग और हर समाज के वोट मिलना चाहिए और हर जगह आप केवल एक जाति, एक समाज और एक लोगों को आप चुनाव लड़ नहीं। ये चुनाव बहुत कुछ सिखाता है, हर पार्टियों के लिए सीखने, बीजेपी के लिए भी सीखने के लिए है, जेएमएम के लिए बात है, जेएमएम ने सीख है, आदिवासी सीटों को तो जीत लिया, लेकिन एक भी सामान्य सीटों पर वो अपनी खाता नहीं खोल पाई। तो उनके लिए, महागठबंधन के लिए भी सीखने के लिए है कि आपको अपनी रणनीति में बदलाव करना होगा, तभी आप शहरों में जाकर आप सामान्य सीटों पर अपनी जगह बना सकते हैं। तो ये चुनाव जो है झारखण्ड में खासकर सभी पार्टियों के लिए सीखने की जरूरत है और अपनी रणनीति बदलने की है कि केवल आप एक मुद्दों को लेकर एक वर्ग को साध कर आप चुनाव नहीं जीत सकते हैं।
सर और एक सवाल रहेगा कि jbkss 8 लोकसभा सीटों से यहाँ चुनाव लड़ी, तो इन 8 लोकसभा सीटों में किस पार्टी का फायदा हुआ है सर? जो बड़ी पार्टी है
आप ये कह नहीं सकते हैं जहां पर अलग अलग समीकरण था, जिसकी हार हुई वो तो कहेगा कि उसने हमारे हिस्से का वोट काट लिया। आप देखिए धनबाद में 50 या 56 हजार वोट 1 लाख अंसारी को आया है, 1,30,000 वोटों से जो है वहाँ पर दुलू महतो जीत रहे हैं। तो कांग्रेस से कह सकती है कि अगर वो मेरे पास आ जाता तो हो सकता है कि हम उसका बड़ा नुकसान कर सकते, हो सकता हम जीत सकते थे। इसलिए कि 50 किसी को फायदा आता है, 1 लाख का नुकसान होता है जब आप ये कहते हैं।
वही
तो वहाँ कांग्रेस कह सकती है कि jbkss वहाँ पर इसलिए कि मुस्लिम वोटरों को मुस्लिम प्रत्याशी करके उसने डोलू महतो को जिताने में और हमें हराने में ये किया। आप देख रहे हैं कि जेएमएम वहाँ पर कह सकती है कि 3.5 लाख गिरिडीह में उन्होंने वोट लेकर आए। आप देखिए 1,56,000 वोट जो वहाँ पर हजारीबाग में उनके कैंडिडेट लेकर आ रहे हैं, तो वहाँ भी कांग्रेस जेपी पटेल कह सकते हैं कि देखिए हमारे हिस्से का वोट जो है कुर्मी समुदाय के संजय मेहता ने काट लिया, अगर वो हमको आता तो हम बीजेपी को ये कर सकते, टक्कर दे सकते हैं। तो हर सीट पर कहीं ना कहीं जो है उस तरीके से होगा। और ये मान के चलिए कि इस बार अगर बीजेपी का आप यहाँ पर कह सकते हैं, चाईबासा में गीता कोड़ा कह सकती हैं कि देखिए आपने हो समाज का वोट जो है jbkss ने कैंडिडेट काट लिया, इसलिए जो है संथाल जो जेएमएम के कैंडिडेट है जोबा मांझी, उनको फायदा हो गया। तो हर उस तरीके से समीक्षा किया जाएगा और पार्टियां और कैंडिडेट उस तरीके से अपने जो है ये देखेंगे। तो ये फर्क हो सकता है विधानसभा में दूसरे के लिए, अगर यहाँ पर जेएमएम और कांग्रेस का नुकसान हो रहा है तो हो सकता है कि उस समय दिखेगा कि बीजेपी और आंसू का भी नुकसान हो सकता है। तो सीटों के हिसाब से ये समीकरण जो है वो बदलते आपको दिखेंगे।
आठों लोकसभा में हार मिली है, तो क्या jbkss के कार्यकर्ताओं में जोश में कमी आएगी या लगी रहेगी वैसे जैसा था?
अब jbkss को है कि वो अपने संगठन का विस्तार करता है, उनकी रणनीति है कि वो अपनी हार देखते हैं वो या वो अपनी जीत देखते हैं, उनके ऊपर है।
एक नई पार्टी के रूप में आप कैसा देखते हैं कि नई पार्टी के ऊपर
मैंने कहा, जैसे कहा कि कोई भी पार्टी अगर चुनाव लड़ती है, जहां जिस पार्टी का भी पूरे रजिस्ट्रेशन है, निर्दलीय के रूप में लड़ती है, जिसका कोई संगठन नहीं है, जिसका कोई ये नहीं है, और इसके बाद भी इतना वोट लेकर आती है, तो उसके खुश होने के लिए।
किस नज़रिए से देखते हैं सर? शुरुआती दौर में jairammahto 3.5 लाख, जो रांची से प्रत्याशी देवेंद्र महतो 1 लाख, हजारीबाग के जो प्रत्याशी थे उन्होंने भी 1 लाख पार कर गया, तो किस नज़रिए से देखते हैं?
देखिए उनके लिए ये है, लेकिन उनकी अपनी रणनीति में बदलाव होगा। आप सिर्फ जिन मुद्दों को लेकर आप चल रहे हैं, क्या उन मुद्दों पर आप चुनाव लड़ सकते हैं? आप सिर्फ 1932 नियोजन नीति और इस तरह की बातें करके हो सकता है कि आपको, या और भी कोई पॉजिटिव बात भी कर कर आपको सबको लेकर, इसलिए आप देखिए jbkss पर आरोप लगते रहा कि भाई वो सिर्फ कुर्मी समाज की बात करते हैं, उनके साथ जो युवा है वो कुर्मी समाज के लोग हैं। तो उस आरोपों से मतलब एक तरीके से बाहर निकलना होगा और पार्टी के विस्तार करनी है, सबको जोड़ना होगा, तभी जाकर आप यहाँ पर आप पार्टी बन सकते हैं, तब आप चुनाव लड़ने की स्थिति में आ सकते हैं।